अध्याय तेरवां साई बुलेशा की वानी, काफियां, बारह मा, सिहर्फी, अठवारा, गंडा, दोहे कुलियात में का गया है मैं बेकैद, मैं बेकैद मैं बेकैद, मैं बेकैद, ना रोगी ना वैद, ना मैं मोमन, ना मैं काफर, ना सयद, ना सैद चौदी तबकी सेर असाड़ा किते नहुंदा कैद खराबात है जात असाड़ी ना शोबा ना एब बुले शादी जाद की पुछने ना पैदा ना पैद वानी का संपादन यहां बुले शा की वानी के अध्यन के लिए अन्वर अली रहदगी की पुस्तक, गानून इश्क, डॉक्टर फकीर मुहमद की पुस्तक, कुलियात या काफियाँ बुले शाद नजीर अहमद की पुस्तक, कलाम बुले शाद अब्दुलमजीद भटी की पुस्तक, काफियाँ बुले शाद गुर्देश सिंग द्वारा सं पादिक पुस्तक, बुलेशा दा कावे लोक, प्रोफेसर जी एल शर्मा की पुस्तक, बुलेशा, विवेचन, ते रचना, ते प्यारा सिंग पदम की रचना साई बुलेशा से लाब उठाया गया है। पूरी आ चुकी है, वह दोबारा वाणी वाले भाग में शामिल नहीं की गई, परंतु शोताओं की सुविधा के लिए वाणी अनुकरम निका में उसका भी विवरन दे दिया गया है। पुलेशा की सारी काफियां पंजाबी लिपी में प्रकाशित की हैं। प्रस्तुत पुस्तक के लिए काफियों का हिंदी पाठ तयार करने में इन दोनों विद्वानों की पुस्तकों से भी लाब उठाया गया है। काफियों में कई स्थानों पर पाठ में अंतर दिखाई देता है। पुस्तक का मुख उदेश साई बुलेशा की वानी के रुहानी पहलू को प्रस्तुत करना है। परन्तु कहीं कहीं पाठ भेदों के विषय में अपने सुझाव नीचे टिपनीयों में शामिल किये गए हैं। काफियों के भाव और उनमें आये कठिन पदों के अर्थ नीचे फुटनोटों में दिये गए हैं। अवश्यक्त अनुसार कहीं कहीं विचारों की संक्षेप व्याख्या भी की गई है साई बुले शाक की काफियां काय जाने के लिए रची गई है प्रत्येक काफी की पहली पंक्ती, टेक या स्थाई की सूचक है जो हर पध्यांश के बाद दोराई जाती है पुस्तक में एक पध्यांश को दूसरे से अलग करने के लिए स्पेस दिखाई गई है या टेक को दोराया गया है काफी गाते समय हर पध्यांश के बाद टेक की तुक को दोराना अवश्यक है